समर्थ स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन के लिए हमें गूगल पर डीडीयू की वेबसाइट को सर्च करना है। वेबसाइट का टैब ओपन होने के बाद हम वेबसाइट के राइट हैंड साइड में देखेंगे लॉगिन एंड पोर्टल्स, जिस पर क्लिक करने के साथ हमारे सामने समर्थ के चार ऑप्शंस ओपन होंगे। इनमें से हमें समर्थ स्टूडेंट पोर्टल को क्लिक करना है। ये पोर्टल पे क्लिक करने के बाद हमारे सामने एक नया टैब ओपन होगा जिस पर यूज़र आईडी और पासवर्ड डिमांड करेगा। ये यूज़र आईडी और पासवर्ड अगर आप प्री रजिस्टर्ड हैं तो आपके पास होगा, आप उसको डाल करके लॉगिन कर सकते हैं। और न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए आप यहाँ ग्रीन बॉक्स पे क्लिक करेंगे। इस बॉक्स पे क्लिक करते ही एक फॉर्मेट ओपन होगा जिसमें आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म आएगा। सबसे पहले आपको अपने प्रोग्राम को चूज़ करना है। प्रोग्राम इन द सेंस कि आप जिस कोर्स में इनरोल्ड या रजिस्टर्ड हैं। इसमें दो चीज़ें समझने वाली हैं कि जो स्टूडेंट अभी फिफ्थ और सिक्स सेमेस्टर में है वो बैचलर्स ऑफ आर्ट्स 2021 को क्लिक करेंगे और जो स्टूडेंट अभी फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर में वो bachelors of arts B honours पे क्लिक करेंगे। रेस्ट ऑफ द स्टूडेंट अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग एज इट इज़ अपना प्रोग्राम को चूज़ करेंगे। फिर आप इसमें मोड ऑफ रजिस्ट्रेशन, फिर आप इसमें अपना इनरोलमेंट नंबर फिल करेंगे। इनरोलमेंट नंबर फिल करने के बाद आप नीचे दिया कैप्चा कोड इसमें फिल करेंगे। फिर उसके बाद आप सबमिट करेंगे। इसको सबमिट करने के साथ ही आपके ईमेल और फ़ोन नंबर पे एक ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे क्लिक करना है। फिल करने के बाद आप इस ओटीपी को वेरीफाई कराएंगे। वेरीफाई करने के साथ आप जब यहाँ पे ओटीपी फिल करेंगे और इसे सबमिट करेंगे तब आपके सामने एक न्यू फॉर्मेट ओपन होगा जिसमें आप अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड को क्रिएट करना होगा। यूज़र आईडी आपके इनरोलमेंट नंबर रहेगा और पासवर्ड आपको कोई स्ट्रॉन्ग क्रिएट करना है जिसमें आपको numeric form, upper case, lower case and कुछ स्पेसिफिक सिंबल को यूज़ करना होता है जिससे आपके पासवर्ड स्ट्रॉन्ग बने। फिर आप जब यहाँ पे सबमिट करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होता है। अब रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद आपको वापस उस पोर्टल पे जाना है और अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड के साथ इसमें लॉगिन करना है। जब आप इसमें अपनी यूज़र आईडी और पासवर्ड को डाल करके इसे लॉगिन करेंगे तब आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। उस फॉर्म में ओपन होने के बाद आप होम पर देखेंगे जो डैशबोर्ड रहेगा उस पर क्लिक करेंगे अपने सब्जेक्ट में और यहाँ पे सबसे पहले आपकी ए बी सी I D ये डिमांड करेगा। इस पर क्लिक करते ही आपके पास ये टैब ओपन होगा जिसमें आपको A B C account centre पे क्लिक करना है। ये क्लिक करने के बाद आप बैक होंगे। बैक होने के बाद आप इसको फॉरवर्ड करेंगे अपने एग्जामिनेशन फॉर्म में तो ये सारे डिटेल्स आपके आएंगे। ये आपका कोर्स सिलेक्शन है जिसमें आपको अपने क्रेडिट क्रेडिट को चूज़ करना है। आपको ईच सेक्शन से उसमें सेलेक्टेड जितने क्रेडिट्स हैं उसको चूज़ करना है। जैसे फोर सेक्शन में आपने तीन किया और फाइव सेक्शन में आपने दो क्रेडिट किया, ये मैक्सिमम क्रेडिट जो है आपके वो ट्वेंटी थ्री होने ही होने हैं। ये क्रेडिट सेलेक्ट करने के बाद आप इसे सबमिट करेंगे।
सबमिट करने के बाद आपके पास इसके डिटेल ओपन हो जाएंगे। ये इसमें दो ऑप्शन है, update course selection and submit course selection. तो आप इसे बाद में अपडेट भी कर सकते हैं। इसे आप जब सबमिट करेंगे तो आपके सामने ये स्क्रीन ओपन होगा। इसे स्क्रीन ओपन होने में आप इसे क्रॉस चेक कर लेंगे कि आपका सब्जेक्ट और कोर्स क्रेडिट सही है या नहीं। आप फिर होम पर जाएंगे, फिर आप यहाँ पर एग्जामिनेशन में आएंगे। एग्जामिनेशन में आने के बाद आप देखेंगे रजिस्ट्रेशन। तो एग्जामिनेशन रजिस्ट्रेशन आपके सामने ओपन होगा। इस पर आपको एग्जामिनेशन फॉर रजिस्ट्रेशन को क्लिक करना है। ये क्लिक करने के साथ आपका यहाँ पे फॉर्म ओपन हो जाएगा। ये फॉर्म ऑलरेडी पूरा क्रेडेंशियल के साथ होगा। अगर आप पीडब्ल्यूडी हैं तो इसमें आपको उसके डिटेल्स भरने और अगर आप नहीं हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको not applicable करना है। फिर आप अपनी क्रेडिट्स को चेक कर लीजिएगा आपके अकॉर्डिंग है या नहीं, आपके सब्जेक्ट और चॉइस के अकॉर्डिंग। फिर इसके बाद आप इसे सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद आप इस फॉर्म को एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे। अगर आपको कुछ अपडेट करना है तो अपडेट भी कर सकते हैं, आपसे सबमिट करिए तो ये आपका फॉर्म फाइनली सबमिट हो चुका है। अब ये फॉर्म जब आपका सबमिट हो जाएगा तब।